गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ये आपका पार्ट एट वीडियो इस चैप्टर का पार्ट एट वीडियो में एक्सरसाइज 5.3 पे है और क्वेश्चन नंबर है वन। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि तीन संख्याएँ A.P में है जिनका योगफल 27 है और उनके वर्गों का योगफल 275 है तो संख्याएँ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे दिया है कि तीन संख्याएँ A.P में है तो आपको बता रखे पिछले पार्ट में या शुरू में भी मैंने बताया हुआ है कि माना A.P की वह तीन संख्याएँ, वह तीन संख्याएँ तीन संख्याएँ क्या है? तो a माइनस डी ए तथा a प्लस डी है, ठीक है? प्रश्न से प्रश्न से क्या कह रहा है कि तीनों का योगफल सत्ताईस है तो देखो a माइनस डी ए और a प्लस डी बराबर में हो जाएगा आपका सत्ताईस, तो डी डी तो कट जाएगा ना, तीन ए बराबर हो जाएगा सत्ताईस, ए बराबर यहाँ से आ जाएगा नौ, ए का मान कितना आ गया नौ, ये भाग में चला गया, चलिए ए का मान नौ। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि इनके वर्गों का योगफल यानी ए माइनस डी का वर्ग प्लस ए स्क्वायर और प्लस ए प्लस डी का वर्ग, देख रहे हैं ना इनके वर्गों का योगफल जो है वह कितना है, वह है दो सौ पचहत्तर। तो ए का वैल्यू यहाँ रख दे क्या, नाइन माइनस डी का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर प्लस नाइन प्लस डी का होल स्क्वायर बराबर में दो सौ पचहत्तर। चलिए इसको अब यहाँ पे थोड़ा सॉल्व करते हैं। यहाँ हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस का two into nine into D और प्लस में डी स्क्वायर, ऐसे होगा ना जी, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। यहाँ नाइन का स्क्वायर इक्यासी लिख दे क्या, यहाँ भी इक्यासी, या पहले फॉर्मूला लगा देते हैं, नाइन का square plus two into nine into D plus D का स्क्वायर और बराबर में दो सौ पचहत्तर। तो देखो यहाँ D square D square two D square हो जाएगा, यह देखो कट जाएगा, नौ का एक स्क्वायर इक्यासी इक्यासी इक्यासी, तीनों इक्यासी को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ तैंतालीस बराबर में दो सौ पचहत्तर। इसको ले जाकर उधर घटाएंगे, दो डी स्क्वायर बराबर दो सौ पचहत्तर माइनस दो सौ तैंतालीस, ठीक है। चलिए अब इसको घटाते हैं तो दो डी स्क्वायर बराबर हो जाएगा यहाँ पे दो और यहाँ पे कितना हो जाएगा तीन, बत्तीस आ जाएगा। इसको ले जाते हैं भाग में, यानी डी स्क्वायर बराबर में सोलह, स्क्वायर जाके रूट लगेगा, रूट लगता है तो प्लस माइनस, यानी डी का मान प्लस माइनस चार आ गया, डी का मान प्लस माइनस चार। तो दो केस आते हैं। केस पहला, ए बराबर आपका नौ है और डी बराबर ले लेंगे चार, तो पहली संख्या, पहली संख्या, पहली संख्या आपकी ए माइनस डी थी, यानी कि हो जाएगा नौ माइनस चार, पाँच आ जाएगा। दूसरी संख्या, दूसरी संख्या, तो दूसरी संख्या आपकी क्या है, तो ए है, यानी कि नौ हो जाएगा। और तीसरी संख्या, तीसरी संख्या, तो तीसरी संख्या हो जाएगा आपका ए प्लस डी, यानी कि नौ और प्लस में चार, तेरह, तो पाँच नौ तेरह। उसी तरह से केस दूसरा भी हो सकता है ना, दो केस हो जाएंगे क्योंकि डी का मान प्लस माइनस दो आया है, दो आया है, चार और माइनस चार, ए बराबर नौ और डी बराबर माइनस का चार। तो पहली संख्या, पहली संख्या ए माइनस डी यानी कि हो जाएगा नौ माइनस माइनस चार, यानी कि नौ प्लस चार हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस है ना होगा, तेरह हो जाएगा। दूसरी संख्या दूसरी संख्या दूसरी संख्या तो दूसरी संख्या आपकी हो जाएगी ए, यानी कि ए क्या है, नाइन। तीसरी संख्या तीसरी संख्या क्या है, तो तीसरी संख्या है आपका ए प्लस डी, यानी कि नौ प्लस माइनस का चार, यानी कि नौ माइनस चार यानी पाँच आ गया। तो तेरह नौ पाँच या पाँच नौ तेरह आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए? चलिए अगला क्वेश्चन।